Hi mommies, welcome back to my channel Happy Preggy Mommy. So आज हम प्रेगनेंसी वीक टेन के बारे में बात करेंगे। प्रेगनेंसी वीक टेन मतलब आप अभी बिल्कुल थर्ड मंथ ऑफ प्रेगनेंसी यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर के लास्ट मंथ में खड़े हैं। इस टाइम पे आपके मन में एंग्जाइटी तो बहुत ज़्यादा होगा, उसके साथ साथ आपके बॉडी में जो फिज़िकल और मेंटल चेंजेस आए होंगे उसके साथ आप काफ़ी ज़्यादा एडजस्ट हो गए हो। जो भी चेंजेस, जो भी न्यू साइन एंड सिम्टम्स आपके मेंटल एंड फिजिकल डेवलपमेंट में आए हैं उसके साथ आप हैबिचुएटेड हो गए हो। बट उसके साथ साथ कुछ स्ट्रेस लेवल आता है, कुछ चीज़ों को लेके हम मम्मियाँ सोचते रहते हैं। वो है मेरा बेबी बम्प क्यों नहीं आ रहा है, बेबी मेरे पेट में ठीक तो है, अगर ट्विन प्रेगनेंसी है तो क्या टू बेबीज़ के हार्ट बीट बढ़िया चल रहा है, दोनों का अच्छे से प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल रहा है कि नहीं, दोनों का अच्छे से जगह मिल रहा है कि नहीं, क्या मेरे को मिसकैरेज तो नहीं हो जाएगा, ठीक से मैं प्रेगनेंसी को लीड तो कर पा रही हूँ। उसके साथ साथ कुछ लोग ऐसे भी सोचते हैं कि मेरा वेट गेन क्यों नहीं हो रहा है, बेबी बम्प क्यों नहीं दिख रहा है, बेबी का ग्रोथ ठीक से हो रहा है कि नहीं। कुछ फ्रेंडों को ऐसे प्रेगनेंसी सिम्टम्स आते हैं या यूट्यूब में हम काफ़ी सारे वीडियोस देखते हैं जहाँ पे कॉमन सिम्टम्स जो बताते हैं वो मुझे क्यों नहीं हो रहा है। तो ये सारे कन्फ्यूजन और स्ट्रेस लेवल लेके हम थर्ड मंथ में एंटर होते हैं और उसके साथ साथ कुछ और डेवलपमेंट भी होते हैं। तो वो क्या है सब कुछ हम इसी वीडियो में शेयर करेंगे और डिस्कस करेंगे। डेफिनेटली हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ताकि हम जो प्रेगनेंसी अवेयरनेस है वो दूर दूर तक स्प्रेड कर पाए। So without any ado let's get started with the video. सबसे पहले आते हैं बेबी का ग्रोथ कितना हुआ है। तो अभी आपके जो बेबी है वो फीटल स्टेज पे आ गया है, यानी कि बच्चे दिखने में प्रॉपर ह्यूमन जैसा हो गया है। पहले जहाँ पे बच्चा दिखने में टोट पोल जैसा था यानी कि फ्रॉक के बेबी जैसा था, अभी अगर आप अपने बेबी को यूएसजी में देखोगे तो वो काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन जैसा दिखने लग गया। अगर उसके साइज़ के बारे में बात करेंगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा थ्री से फोर सेंटीमीटर तक बढ़ गया है। हाँ, बहुत ही छोटा है। और अगर वेट के बारे में हम बात करेंगे तो चार से पाँच ग्राम है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। इसीलिए थर्ड मंथ में जो बेबी बम्प है वो इतना ज़्यादा डेवलप नहीं होता है, क्योंकि आपके जो यूट्रस का साइज़ है वो बिल्कुल छोटा है, उसमें कोई एक्सपेंशन अभी तक हुआ नहीं। किसी किसी को अगर ट्विन प्रेगनेंसी है तो बेबी बम्प दिखने लग भी जाता है, but most of the cases में अभी आपको बेबी बम्प के बारे में कुछ भी नहीं फील होगा। अगर बाहर से आपको कोई देखेंगे तो उसको भी पता नहीं होगा कि आप प्रेग्नेंट हो। तो इस बारे में आप बिल्कुल टेंशन लेना छोड़ दीजिए कि बेबी बम्प मुझे क्यों नहीं आ रहा है, क्या बेबी ग्रो कर रहा है कि बेबी का स्टिल बर्थ हो चुका है, बेबी पेट में बिल्कुल नहीं बढ़ रहा है, मिसकैरेज हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
अगर बच्चे के ऑर्गन डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे, देखिए बच्चे का जो ब्रेन डेवलपमेंट है वो तो होने लग गया है सेकेंड मंथ से। अभी उसके ब्रेन के जो डिफरेंट डिफरेंट सेल्स है उसका डिवीज़न हो रहा है और बच्चे का जो ब्रेन डेवलपमेंट है वो बहुत ही तेज़ी से हो रहा है, इसीलिए आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन, फॉलिक एसिड वगैरह लेते रहना है। उसके साथ साथ इसी वीक में बेबी के जो आईलिड है, यानी कि आँखों के ऊपर ये जो जगह है ये भी बन गया है और उसके साथ साथ बच्चे का जो आईलैश है वो भी बन गया है। हालांकि बेबी अभी आंख नहीं खोलता है, बेबी का जो आईज़ है वो क्लोज रहता है। 27 वीक्स के बाद जाके बेबी आई खोलने लगता है, बट आइज़ के साथ साथ बेबी के जो ईयर है वो ईयर भी डेवलप होने लगा है। अभी जैसे मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि बेबी बिल्कुल भी देख नहीं पाते हैं, बट कुछ ही टाइम के बाद बेबी सुन सकते हैं। बेबी के जो हियरिंग एबिलिटी है वो पहले आ जाता है और दिखने का यानी कि जो विजिबल एबिलिटी है वो बाद में आता है। तो एक से दो हफ्ता बाद मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि बेबी आप सुन सकते हैं। उसके साथ साथ बेबी के जो ये नाक के दो पार्ट है ये भी डेवलप होना स्टार्ट हो गया है, लिप्स डेवलपमेंट हो गया है और मुंह के अंदर जो टीथ बर्ड्स है, यानी कि जिस जगह से टीथ बाद में आएगा, टीथ तो उसके डेवलप अभी होगा नहीं, बट वो बर्ड्स डेवलप होना अभी इसी वीक से स्टार्ट हो गया है। अब आते हैं बच्चे के एब्डोमिनल डेवलपमेंट के बारे में। बच्चे का जो एब्डोमेन है उसमें इंटेस्टाइनल डेवलपमेंट, गैस्ट्रिक डेवलपमेंट और डाइजेस्टिव डेवलपमेंट स्टार्ट हो गया है और उसके साथ साथ जो एंजाइम्स है वो भी बच्चे का जो एब्डोमेन है वो प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया है। अगर हम पैंक्रियास की बात करें तो पैंक्रियास भी इंसुलिन प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया है। तो बच्चे के जो सारे एब्डोमिनल डेवलपमेंट है वो भी इसी हफ्ते में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। अब आते हैं बेबी के हैंड और फीट के डेवलपमेंट के बारे में। देखिए बर्ड्स डेवलप हो गया था, उसके बाद छोटे छोटे बच्चे के जो हाथ और पैर है उसका भी डेवलपमेंट हो गया है। अभी बच्चे एल्बो जो है वो भी फोल्ड कर सकते हैं, पैर की जो नीज़ है वो भी फोल्ड कर सकते हैं। बच्चे का जो मूवमेंट है धीरे धीरे वो स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। और कुछ मम्मी ऐसे भी बोलते हैं कि 3.5 मंथ्स यानी कि साढ़े तीन महीना बाद उनको बेबी का जो मूवमेंट है वो थोड़ा थोड़ा फील होने लगता है। ये अगर मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूँ तो मुझे भी 3.5 मंथ से बेबी का जो मूवमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा फील होने लगा था। बेबी के बारे में काफ़ी सारे चीज़ तो मैंने शेयर कर दिया है। अब मम्मी के अंदर क्या क्या डेवलपमेंट आने वाला है इसी वीक में, वीक टेन में, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए कॉमन जो सिम्टम्स हैं, नोजिया, वॉमिटिंग, कॉन्स्टिपेशन, टायर्डनेस, ये सब अभी कम होता जाएगा। आपका जो खाने का मन नहीं होता था, जी घबराता था, आ, पेट के नीचे जो क्रैम्पिंग आता था वो भी अब धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। आपको जो नींद की प्रॉब्लम स्टार्टिंग में आने लगी थी वो भी ठीक हो जाएगा।
बट उसके साथ साथ आपके बॉडी में अभी जो स्टार्ट होगा वो है सर्कुलेटरी सिस्टम बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा क्योंकि आपके जो यूट्रस है वो भी एक्सपेंड हो रहा है तो उधर भी जो ब्लड फ्लो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। उसके लिए कुछ शिकायत मम्मियों को उठाना पड़ता है। जैसे जैसे आपके ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो आपके अंडर आर्म्स में, पेट में ज़्यादा टाइम खड़े होने से नीस के पीछे जो वेंस है वो वेंस नज़र आना स्टार्ट हो जाएगा क्योंकि वेंस अभी ब्लड सप्लाई करने में बहुत ही ज़्यादा बिजी है आपके शरीर में और उसके साथ साथ बेबी के बॉडी में भी। उसके साथ साथ कुछ न्यू सिम्टम्स आएगा, जैसे कि हेडेक, बॉडी एक, ईचिंग का सेंसेशन, बॉडी में पेन होना, दर्द होना, ये सब धीरे धीरे काफ़ी सारा स्टार्ट हो जाएगा। आपके कमर में फील होगा, आपके पैरों में फील होगा। ब्लड सर्कुलेशन की वजह से जो आपके जो हेड स्पिन है वो भी हो सकता है कुछ हद तक, और उसके साथ साथ जो वेजाइनल डिस्चार्ज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इस टाइम में कुछ बातों के ध्यान रखना है, वो है यूटीआई का, क्योंकि इन्फेक्शन का चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है प्रेगनेंसी में। इस टाइम पे हाइड्रेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो आप वाटर इंटेक ज़्यादा कर लीजिए। उसके साथ साथ नारियल पानी आपके डाइट में रखिए। आपको एक चीज़ और भी नोटिस करनी है, वो कि आपके जो डिस्चार्ज हो रहा है वो क्लियर वाइट हो रहा है कि नहीं। काफ़ी औरतों को ये शिकायत होती है कि प्रेगनेंसी में मेरा जो डिस्चार्ज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, तो वो एब्सोल्युटली नॉर्मल है, उसके बारे में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्रेगनेंसी में जो वजाइनल डिस्चार्ज होता है वो बढ़ जाता है। बट आपको जो बात ध्यान में रखने वाला होता है वो है कि वो डिस्चार्ज येलो कलर की तो नहीं हो रही है, ग्रीन कलर की तो नहीं हो रहा है, उसमें कोई स्मेल तो नहीं है, ईचिंग या पेन टाइप का कोई सेंसेशन तो आपको नहीं फील हो रही है। अगर ऐसा कुछ भी हो रहा है तो तुरंत आपको डॉक्टर के पास जाना है और यूटीआई के लिए चेकअप करना है, क्योंकि इस टाइम पे जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है उसका लेवल काफ़ी बढ़ जाता है। इसी के कारण, क्योंकि जो प्रेगनेंसी हार्मोन होता है वो वेजाइना का जो पीएच बैलेंस है उसको डिसरप्ट करता है, और उसके साथ साथ जो वेजाइना में एसिडिक पार्ट होता है उसको हटा के इन्फेक्शन के लिए ज़्यादा प्रोन कर देते हैं। तो अगर आपको इन्फेक्शन हो चुका है और उसके लिए आप ट्रीटमेंट नहीं करवा रहे हो तो आपके साथ साथ बेबी तक भी पहुंच सकता है और आपको अर्ली डिलीवरी या pre premature delivery, still birth, इसका भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो अगर आप यूटीआई के प्रॉब्लम से गुजर रहे हो तो बिल्कुल इस चीज़ को इग्नोर मत कीजिए। कुछ टिप्स मैं शेयर करने वाली हूँ जो मम्मियों को याद रखने वाले हैं। देखिए, इस टाइम पे तो बेबी बम बहुत छोटा होता है, बट जो स्ट्रेच मार्क्स आता है वो इसी हफ्ते से स्टार्ट हो जाता है। किसी किसी को बहुत जल्दी स्टार्ट होता है, किसी किसी को let start होता है। तो थोड़ा सा जो ऑयल मसाज है, बादाम ऑयल हो, नारियल ऑयल हो, क्रीम हो, ये आप अभी से स्टार्ट कर दीजिए। आपके जो प्रीनेटल सप्लीमेंट्स है, यानी कि जो मेडिसिन डॉक्टर आपको दिया है, फॉलिक एसिड, आयरन, कैल्शियम, ये सब आपको कंटिन्यूएशन रखना है। साथ ही साथ जो प्रोटीन डाइट है उसको अच्छे से कंटिन्यू करना है, जैसे कि एग हो गया, स्प्राउट हो गया, प्रोटीन एक्स पाउडर हो गया, और एक्सरसाइज आपको कंटिन्यूएशन में रखना है, बहुत ही ज़्यादा विगोरस एक्सरसाइज नहीं करनी है। हल्का फुल्का वॉकिंग में आप रह सकते हैं, मेडिटेशन एंड योगा कंटिन्यू कर सकते हैं। इससे आपका जो सर्कुलेटरी प्रॉब्लम्स है, यानी कि हेडेक का प्रॉब्लम, टायर्डनेस का प्रॉब्लम, ये भी आपका काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगा। इसके साथ साथ इस हफ्ते से आपको राउंड लिगामेंट पेन आ सकता है, यानी कि एब्डोमेन में बिल्कुल नीचे की तरफ एक खींच सा महसूस हो सकता है, क्योंकि आपके यूटरस अभी बढ़ रहा है तो उधर जो लिगामेंट है उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और धीरे-धीरे ये पेन बढ़ता है। तो अगर आपको बर्दाश्त नहीं हो रहा है तो डॉक्टर आपको मेडिसिन भी प्रोवाइड करेंगे, बट ट्राई करना है जितना हो सके आप हल्के फुल्के वॉक के बीच में रहिए। योगा मेडिटेशन से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। और उसके साथ साथ इसी हफ्ते में आपको एंटी स्कैन और डबल मार्कर टेस्ट के लिए पता करना है, क्योंकि फिफ्थ मंथ के अंदर ही अंदर आपको एंटी स्कैन और डबल मार्कर का टेस्ट कर लेना है। जो एंटी स्कैन होता है वो यूएसजी के थ्रू से होता है, जो डबल मार्कर टेस्ट होता है वो ब्लड टेस्ट के थ्रू से होता है। तो बेसिकली ये एंटी स्कैन और डबल मार्कर टेस्ट जो है ये बेबी के डाउन सिंड्रोम डिटेक्ट करते हैं। अगर आपके बेबी एबनॉर्मल है, कोई भी एबनॉर्मलिटी है, क्रोमोसोम में कोई दिक्कत है, तो इसी टेस्ट से आपको पता चल जाएगा। अगर आप पीसीओडी और पीसीओएस के पेशेंट हो, अगर आपको हार्मोनल इम्बैलेंस है तो भी ये एंटी स्कैन और डबल मार्कर टेस्ट आपको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। बच्चे के नेक के पीछे एक सॉफ्ट से टिश्यू होता है जो इस हफ्ते बहुत ही ज़्यादा अच्छे से विजिबल होता है, उससे डॉक्टर पता लगा लेते हैं अच्छे से कि आपके बच्चे में कोई एबनॉर्मलिटी है कि नहीं, ड्वार्फिज्म है कि नहीं, बच्चे का ग्रोथ ठीक से हो रहा है कि नहीं। तो ज़रूर इस टेस्ट को आप करवाइए, अवॉइड मत कीजिए। इससे आपके जो बच्चे के ग्रोथ का फर्स्ट स्टेप है और आपका बेबी हेल्दी है कि नहीं वो भी पता लग जाता है। सो वीक टेन में मोरलेस कौन कौन से चीज़ को ध्यान में रखने वाले होते हैं, क्या क्या होता है, बच्चे और मम्मी के अंदर क्या क्या डेवलपमेंट होता है, इन ब्रीफ मैंने सब कुछ शेयर कर दिया है। फिर भी आप लोगों के मन में कोई भी कंफ्यूजन है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Till then stay happy, happy pregnancy.